दोस्तो आपका हमारे यूटीव चेनल पर स्वागत है। दोस्तो भले ही कोई लड़का किसी लड़की के साथ लब अफेयर या रिलेसंस इन में क्यों ना रह रहा हो। फिर भी लड़के पूरी तरह से लड़की को समझ नहीं पाते। क्योंकि लड़के सोचते हैं कि लड़क तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर ओल पर क्लिक करें। नमबर बन दोस्तो जादा तल लड़कियां इमोशनल सुभाव की होती हैं और उनकी सबसे बड़ी कमजोरी होता है प्यार लेकिन उम्र बढ़ने के साथ साथ लड़कियों की सोच भी बदल जाती है और वे प्यार के साथ साथ दूसरी जरूरतों को भी महत देना सुरू कर देती हैं यानि उम्र बढ़ने के साथ साथ लड़कियां प्यार से ज़्यादा पैसे को महत देने लगती हैं सेकंड नमबर दोस्तो दू नहीं लड़कियां बहुत ही इमोसिनल होती हैं और जो लड़के लड़की को अपनी इमोसिनल बातों में फसाने की कला जानते हैं तो लड़कियां बहुत जल्दी उनके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाती हैं थाड़ नंबर दोस्तो भले ही किसी लड़की को किसी लड़के से कितना ही प्यार क्यों न हो जाए इसके उपरांग भी लड़कीया अपने दिल की बात जुवा पर जल्दी नहीं लाती किन्तु वे कई एक संकेतों और हरकतों से लड़के को प्यार होने का एहसास कराती है और वे सोचती हैं कि लड़का उनके दिल की बात को खुश समझे और उन्हें अपनी ओर से प्रपोच करे किन्तु जब लड़के लड़की के संकेतों को समझ नहीं पाते तो लड़कियां सोच लेती हैं कि इस लड़के को हमसे प्यार ही नहीं है और वे लड़के को भूलने का प्रियास करने लगती है इसलिए लड़की को प्रपोच करने में देरी भी नहीं करनी चाहिए फूर्स नमबर दोस्तो हर लड़की को रोमेंटिक और रंगीन बातें करना बहुत पसंद होता है और वे जिस लड़के की और आकरसित हो जाती है या जिस लड़के से प्यार करने लगती है उससे इसी तरह की बातों की उमीद रखती है इतना ही नहीं लड़कियां उसी लड़के से हसी मजात और रोमेंटिक बात हैं करती है जिससे उन्हें प्यार हो जाता है इसलिए लड़की के इन संकेतों को नजरंदाज ना करें यानि कि उसे समय रहते प्रपोच करें फाइब नंबर दोस्तो जो लड़का लड़कीयों के दिल में बस जाता है लड़कीयां उसी लड़के के साथ देर तक बाते करना पसंद करती है इतना ही नहीं जब लड़की को किसी लड़के से प्यार हो जाता है तो लड़कीयां कोई न कोई बहाना बना कर उस लड़के से बात करने की कोसिस करती है दोस्तों वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्नमाद